Hi everyone, so game theory से आज हम लोग देखेंगे graphical method. इससे पहले भी हम लोगों ने graphical method देखा था, लेकिन वो हमने देखा था टू क्रॉस एन मैट्रिक्स के लिए, टू, टू क्रॉस एन का पे ऑफ मैट्रिक्स था। आज हमारे पास एम क्रॉस टू का पे ऑफ मैट्रिक्स यहाँ पे गिवन है, एम क्रॉस टू गेम है, और इसमें से हम लोग को निकालना है optimal strategy for player A and B, और हमें निकालना है value of the game. So हम जानते हैं कि हमें सबसे पहले अगर कोई भी पे ऑफ मैट्रिक्स गिवन रहे तो उसमें हमें सबसे पहला जो स्टेप होगा फाइंड आउट करने का वो होगा हमारा कि उसमें से हमें रो मिनिमा कॉलम मैक्सिमा निकालना है। उसके बाद मैक्सिमम वैल्यू और मिनीमैक्स वैल्यू अगर इक्वल होता है तो वहां पे हमारा सैडल पॉइंट होता है और उसी को वैल्यू को बोलते हैं हम लोग value of the game. तो वो हमारा और उस जो जिस पॉइंट पे मिलता है उस पॉइंट को हम लोग बोलते हैं ऑप्टिमल स्ट्रेटजी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होगा। यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं रो मिनिमा, यहाँ पे इन दोनों में से मिनिमम है माइनस थ्री, इन दोनों में से मिनिमम थ्री, यहाँ माइनस वन, ये वन, ये दोनों में से मिनिमम है टू, माइनस फाइव जीरो में से मिनिमम है माइनस फाइव। सो रो में से हमने मिनिमम निकाल लिया और कॉलम में से हम लोग मैक्सिमम निकालेंगे। तो इस पूरे कॉलम में से सबसे जो मैक्सिमम वैल्यू है वो है फोर और इस कॉलम में से सबसे जो मैक्सिमम वैल्यू है वो है सिक्स, ठीक है। अब ये जो वैल्यू निकल गई, ये कॉलम मिनिमा में से, इनमें से सबसे मैक्सिमम क्या है, column minima sorry row minima में से सबसे मैक्सिमम, मैक्सिमम वैल्यू है टू, और ये जो कॉलम मैक्सिमा है, कॉलम मैक्सिमा में से मिनिमम वैल्यू है फोर। अब देखिए ये फोर है और ये टू है, अब ये दोनों इक्वल नहीं है, इसका मतलब यहाँ पे सैडल पॉइंट नहीं मिल पाएगा। तो अब हम लोग इसको नॉर्मली सॉल्व नहीं कर पाएंगे मैक्सिमा मिनिमा मेथड से। तो इसलिए इसमें हम लोग क्या करेंगे, graphical method लगाएंगे। graphical method में को किसी भी पे ऑफ मैट्रिक्स पे तब लगाया जाता है जब वो मैट्रिक्स एम क्रॉस टू का हो या फिर एन क्रॉस टू का हो, तभी हम लोग graphical method अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें दिख रहा है यह है एम क्रॉस टू की मैट्रिक्स, यहाँ पे one two three four five six छह जो हमारे पास रोज है और दो कॉलम्स है। तो यहाँ पे graphical method अप्लाई किया जा सकता है। सो गाइज इसको हम लोग यहाँ पे ग्राफ बनाएंगे और इसको प्लॉट करेंगे। तो गाइज वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। और अगर आप लोग चाहें तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ पे सॉल्यूशन लिख देते हैं, सबसे पहले कुछ सेंटेंस लिख देते हैं जिसको पढ़ के समझ में आ जाए कि यहाँ पे हम लोग करने क्या वाले हैं। तो यहाँ लिख देती हूँ मैं the given, तो मैंने लिखा है यहाँ पे the given problem does not possess any saddle point, जैसे कि हमने देखा। So therefore let the player B play the mixed strategy. जब हम लोगों ने टू क्रॉस एन यानी कि इससे पहले वीडियो में जो मैट्रिक्स को सॉल्व किया था टू क्रॉस एन का, तो वहां पे हम लोगों ने प्लेयर ए के लिए माना था। अब यहाँ पे जो है ये एम क्रॉस टू का मैट्रिक्स है, यहाँ पे हम लोग प्लेयर बी के लिए मानेंगे कि प्लेयर बी जो है प्ले the mixed strategy, और ये जो स्ट्रेटजी होता है प्लेयर बी का वो हमें पता है B one B two Q one Q two होता है, Q one Q two probability होता है, इसलिए Q one plus Q two equal to one against player A, ठीक है। अब इस तरफ में ग्राफ को प्लॉट करते हैं, सेम वैसा ही प्रोसीजर जैसे हम लोगों ने पहले देखा था टू क्रॉस एन में, वैसे ही यहाँ पर भी करेंगे। थोड़ा सा बस यहाँ पर डिफरेंस होगा, इसीलिए मैं इसको यहाँ पर इस क्वेश्चन को पिक करके सॉल्व कर रही हूँ।
ओके, सो ग्राफ बिल्कुल इसी तरीके से मैंने अभी यहाँ पे प्लॉटिंग किया जैसे पहले किया था। अब प्लॉटिंग की टाइम पे क्या करना है, ये ये है एक्सिस वन, ये है एक्सिस टू, ठीक है। जीरो से लिया, इस बार मैंने निगेटिव भी लिया है क्योंकि मुझे यहाँ पर अपने जो आउटकम्स है पे ऑफ मैट्रिक्स में वहाँ पे इसमें निगेटिव वैल्यूज भी दिख रहे हैं, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे निगेटिव साइड में भी प्लॉटिंग की है। अगर सिर्फ पॉजिटिव रहे तो पॉजिटिव ले लेना, अगर सारा निगेटिव रहे तो पॉजिटिव लेने का जरूरत नहीं, सिर्फ निगेटिव वाले भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने कुछ इस तरीके से ग्राफ बनाया। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं ग्राफ पेपर पे प्लॉट करके बताऊँ तो आप मुझे नीचे कमेंट्स करना, मैं उसका एक शॉर्ट वीडियो बना दूंगी। ओके, अब देखते हैं ये जो दो कॉलम है हमारे पास, फर्स्ट कॉलम को हमें एक्सिस टू में पुट करना है और जो सेकंड कॉलम है उसको एक्सिस वन में पुट करना है। I repeat, जो फर्स्ट कॉलम है ये वाला, इसको एक्सिस टू में पुट करना है इधर वाले में, और जो सेकंड कॉलम है उसको एक्सिस वन में पुट करना है इस साइड वाले में, ठीक है। अब वन थ्री, ये है वन, पॉजिटिव निगेटिव देख के काम करना है, ये वन, then ये three, then minus one, minus one, then four, ये, then to, ये, एंड then minus five. इसी तरीके से इस साइड में भी ये वाला कॉलम सेकंड कॉलम है, सो माइनस थ्री, ये minus three, then five, then six, six ऊपर यहाँ होगा six, then one, then two, then zero, ठीक है। ये सारे पॉइंट्स हो गए। अब इसको ड्रॉ करना है, इसको, इसका लाइन को लेना है। अब हम लोग क्या करेंगे, रो वाइज लाइन को लेंगे। जैसे ये वन है और ये माइनस थ्री, तो वन इस तरफ वाले वन को और इस तरफ वाले माइनस थ्री को, तो इधर जो ये वन है ये माइनस थ्री से इसको मैच कराएंगे। सो ये वाला वन को माइनस थ्री से यहाँ पर इस तरीके से लाइन को ड्रॉ कर देंगे। और ये जो लाइन होगा, लाइन को ड्रॉ करते ही इसके सामने लिख देंगे वन, ताकि कंफ्यूजन ना हो बाद में। उसके बाद है थ्री और फाइव, सो इस साइड से थ्री ये और इस साइड से फाइव, यानी कि ये और ये ऊपर वाला, ठीक है। ये सेकेंड लाइन हुआ, हो गया। उसके बाद है minus one six, minus one and plus six, इन दोनों को ये हुआ थर्ड लाइन। उसके बाद है फोर वन, सो ये फोर है और ये वन है, तो इन दोनों को मैच कराएंगे, फोर वन, ये होगा हमारा फोर्थ लाइन, ठीक है। फोर वन हो गया। Then two two, so positive है दोनों, सो टू टू इसको इस तरीके से, ये हुआ हमारा फिफ्थ लाइन। उसके बाद लास्ट है हमारा माइनस फाइव और जीरो, सो माइनस फाइव इस, इस तरफ से माइनस फाइव और ये जीरो ये वाला ओरिजिन वाला, तो माइनस फाइव एंड जीरो।
ये हुआ हमारा सिक्स्थ लाइन, ठीक है। अब ये हमारा कुछ इस तरीके से ग्राफ बन गया और लाइंस भी हमने देख लिए, ठीक है। जब ये वाला ग्राफ ड्रॉ हो जाए तो यहाँ पे क्या करना है, एम क्रॉस टू की मैट्रिक्स में क्या करना है, हमें ऊपर वाला लेना है, मतलब हमें Upper Envelope को देखना है। हम लोग N cross sorry two cross N की जो हमारा पे ऑफ मैट्रिक्स था पिछली वीडियो में देखे थे, टू क्रॉस एन में हम लोग लोअर इन्वेलप को देखते थे, लेकिन एम क्रॉस टू में हम लोग Upper Envelope को देखेंगे। सो ये जो Upper Envelope है, ये, ये कौन सा वाला रीजन आएगा, ये वाला जो रीजन है, ये यहाँ से इधर से ये, ये होगा हमारा Upper Envelope, ठीक है। तो मैं इसको शेड कर देती हूँ थोड़ा, ठीक है। तो ये जो रीजन आया हमारा, ये हुआ हमारा Upper Envelope, यहाँ लिख देती हूँ, ठीक है। अब Upper Envelope से हमें क्या, ये तो ये हमारा अपर वैल्यू हुआ, Upper Envelope से हमें क्या देखना है, मिनिमम वैल्यू। इसको इस तरीके से समझेंगे, अपर वैल्यू क्या हुआ, अपर वैल्यू हमने लिया मैक्सिमम और इसका हमें मिनिमम लेना है। तो ये इस वाले जो रीजन है इसका सबसे मिनिमम, ये कौन कौन सा पॉइंट है, सबसे पहले ये वाला पॉइंट है, then यहाँ पर एक पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिला, उसके बाद ये वाला मिला और ये मिला, तो ये चार पॉइंट मिले। इनमें से सबसे जो है मिनिमम, मतलब सबसे लोअर पॉइंट कौन सा है, ये वाला पॉइंट है, ठीक है। इस पॉइंट को हम लोग सपोज एच मान लेते हैं, ठीक है। ये वैल्यू क्या है, ये एच है हमारा मिनीमैक्स। मिनीमैक्स मतलब मैक्सिमम वैल्यू का, मतलब ये जो अपर है ये मैक्सिमम वाला जो रीजन है, ये मैक्सिमम वैल्यू का सबसे मिनिमम पॉइंट, ये है मिनीमैक्स वैल्यू। ये वाला पॉइंट जो है ये है मिनीमैक्स पॉइंट बोलेंगे। ठीक इसी तरह से उल्टा अगर देखेंगे, जब हम लोग लोअर इन्वेलप लेते थे तो हम लोग मैक्सिमम वैल्यू लेते थे। जैसे यहाँ पे अगर लोअर इन्वेलप ले तो ये वाला कुछ रीजन होगा, और लोअर इन्वेलप में हम लोग मैक्सिमम लेते थे तो वो, वो वाले पॉइंट को बोलते थे मैक्सिमिन वैल्यू, जो हम लोगों ने इससे पहले देखा था, ठीक है। हमें ये पॉइंट तो मिल गया, अब हमें ये देखना है कि ये जो पॉइंट है कौन से दो लाइन का इंटरसेक्शन है। सो ये देखिए, ये जो लाइन है, एक तो ये वाला लाइन, लाइन नंबर फोर ये, और ये जो दूसरा लाइन है ये गया है लाइन टू से, ठीक है। तो टू और फोर, मतलब यहाँ पर अगर देखें तो फर्स्ट सेकंड थर्ड छः हमारे पास रोज है, तो सेकंड वाला और फोर्थ वाला, ये, ये वाला थ्री फाइव और फोर वन, तो हमारा मैट्रिक्स जो है पे ऑफ मैट्रिक्स अब रिड्यूस्ड हो जाएगा। मिनीमैक्स हमें फाइंड आउट हो गया एच। अगर आप लोगों को एच का पॉइंट निकालने बोला एग्जाम में कि एच कौन से पॉइंट पे है, तो आप लोगों को ग्राफ पेपर पे प्लॉट करना पड़ेगा ये वाले पॉइंट्स को, और उसके बाद आप लोग यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं कि ये कौन सा यहाँ पर पॉइंट है। हालाँकि ऐसा क्वेश्चन पूछा नहीं जाता एग्जाम में, स्पेशली operation research में अगर ग्राफ थ्योरी है तो ऐसा पूछा नहीं, पूछा नहीं जाता, लेकिन अगर पूछ लिया जाए तो आप लोग इस एच की वैल्यू को भी, जो एच जो पॉइंट है मिनीमैक्स में कौन सा पॉइंट है वो निकाल सकते हैं, ठीक है। अब मैट्रिक्स जो था हमारा रिड्यूस हो गया थ्री फाइव और फोर वन हो गया। अब हमें मिला टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स। अब उसको हम लोग आगे सॉल्व करते हैं। ओके, सो, uh, मैंने यहाँ पे कुछ लिखा है, जैसे कि सिंस प्लेयर बी, जो मैंने अभी अभी समझाया है उसी सेम चीज़ को मैंने यहाँ पे लिखा है। ये चीज़ को आप लोग स्किप भी कर सकते हैं लिखना, बट मैंने लिख दिया है। इसके जो पीडीएफ है मैं आप लोग को नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप लोग वो भी देख सकते हैं। सो, मैंने लिखा है since player B wishes to minimise his maximum expected pay off. जैसे पहले हमने यहाँ पे लिखा है कि यहाँ पे जो है हमने प्लेयर बी के लिए माना है, let player B play the mixed strategy, ठीक है। इससे पहले हमने प्लेयर ए के लिए माना था पिछली वीडियो में। तो प्लेयर बी क्या चाहता है, जब प्लेयर ए चाहेगा, जैसे ये प्लेयर ए है और ये प्लेयर बी है, तो ये हो जाएगा ये A one, A two, A three, A four, A five और ए सिक्स। इसी तरीके से ये होगा बी वन और ये बी टू, ठीक है। तो प्लेयर ए चाहता है अपना प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना और प्लेयर बी चाहता है आप अपना लॉस को मिनिमाइज करना। और हमने ये, ये जो हमारा पे ऑफ मैट्रिक्स है एम क्रॉस टू के लिए और हमने प्लेयर बी के लिए कंसीडर किया है, तो हम लोग क्या चाहेंगे, तो प्लेयर बी क्या चाहता है अपना लॉस को मिनिमाइज करना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या चाहेगा प्लेयर बी अपना लॉस को मिनिमाइज करना, जो मैक्सिमम लॉस हो सकता है उसको मिनिमाइज करना। तो यहाँ हमने वही लिखा है जो कि ग्राफ से सॉल्व किया हमने कि since player B wishes to minimise his maximum affected pay off, we consider the lowest point of the upper boundary, मतलब मैक्सिमम जो लॉस हो सकता है उसका मिनिमम। तो हमने यहाँ पर जो मैक्सिमम यानी कि Upper Envelope लिया, Upper Envelope निकाल के उसका जो है मिनीमैक्स लिया, मिनिमम जो पॉइंट है वो लिया। Okay, so the point H intersection of line 2 and line 4, ये 2 और 4 का इंटरसेक्शन है, represent the minimax expected value of the game for player B. Hence the solution of the original 6 cross 2, ये 6 क्रॉस 2 का गेम था, reduce to 2 cross 2 pay off matrix. So ये 2 और 4 का इंटरसेक्शन है, तो 2 और 4 को लिखेंगे, यहाँ पे होगा ये 3 5 और ये 4 वाला है 4 1 4 1। ओके, सो ये जो मैट्रिक्स आया ये हमारा आया टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स। अब आप लोगों को यहाँ पर से जो है इसको सॉल्व करके फाइंड आउट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर से इसको सॉल्व करती हूँ। ये है ए वन, और सॉरी ये है हमारा, ये ए वन नहीं है, ये है ए टू, ये ए टू है और ये वाला है A four. Okay, A two A four और ये है बी वन बी टू, ठीक है। हमें पता है हमें ऑडमेंट्स निकालना होता है, तो ऑडमेंट्स निकाल लेंगे। यहाँ पर हम जानते हैं ऑडमेंट्स कैसे निकालते हैं, three minus five, three minus five होगा माइनस टू, उसको यहाँ ना लिख के नीचे लिखेंगे, सो ये होगा माइनस टू। और फोर माइनस वन नहीं करेंगे, वन माइनस फोर करेंगे, वन माइनस फोर होगा माइनस थ्री, इसको ऊपर लिखेंगे, तो उस, इस वाले को माइनस करके नीचे और इसको, इसको माइनस करके ऊपर। इसी तरीके से कॉलम में भी थ्री माइनस फोर करेंगे, माइनस वन आएगा, यहाँ नहीं लिख के यहाँ लिखेंगे माइनस वन, और फाइव माइनस वन नहीं करेंगे, वन माइनस फाइव करेंगे, माइनस फोर आएगा, उसको यहाँ लिख देंगे। अब बात करते हैं प्रोबेबिलिटी की, जो हमने निकालना होता है। प्रोबेबिलिटी कैसे निकालते हैं, ये माइनस थ्री को ऐसे ही लिखेंगे, माइनस थ्री डिवाइडेड बाई इन दोनों का एडिशन क्या होगा, minus three minus five, minus two, यहाँ पे होगा माइनस फाइव, तो यानी कि थ्री बाई फाइव।
ये है, ये आया पी वन और इसी तरीके से इसके लिए भी माइनस टू डिवाइडेड बाई दोनों का addition minus five so two by five ये आया हमारा पी टू ठीक है? अब इधर करेंगे सेम ऑडमेंट्स निकालने के बाद इधर भी प्रोबेबिलिटी निकालेंगे, ये आएगा हमारा क्यू के लिए। सो, ये वाला माइनस फोर माइनस फोर यहाँ लिखेंगे इन दोनों का addition minus four minus one minus five so ये होगा फोर बाई फाइव ये आएगा हमारा क्यू वन और इसी तरीके से इसको करेंगे minus one divided by minus one दोनों का ऐड करेंगे माइनस फाइव आएगा। सो वन बाई फाइव ये आएगा हमारा क्यू टू तो यहाँ से हमारा ऑप्टिमल स्ट्रेटजी निकल गया यहाँ लिख देती हूँ। सो, यहाँ पे ऑप्टिमल स्ट्रेटजी क्या होगा? एस ऑफ़ ए ए के लिए स्ट्रेटजी अब यहाँ पे क्वेश्चन में हम हम लोग को यहाँ पे पी वन पी टू आया है। ठीक है पी वन पी टू लेकिन हमारा इसका मतलब three by five two by five होगा। लेकिन जो क्वेश्चन था हमारा वो सिक्स क्रॉस टू का मैट्रिक्स था so A one A two A three इस तरीके से हमने लिया था। और फाइनली में हमने ए टू और ए फोर लिया था। तो ए टू और ए फोर के लिए तो ठीक है पी टू और पी फोर आया, लेकिन ए वन ए टू का क्या है? ज़ीरो आया है। सो यहाँ पे स्ट्रेटजी क्या लिखेंगे? फ़र्स्ट पोजीशन पे ज़ीरो उसके बाद उसके बाद हमने सेकंड ए टू को लिया था ए टू को, ठीक है? ए टू के लिए क्या है? Three by five so three by five third वाला कुछ नहीं आया है फोर्थ वाला है ए फोर आया है टू बाई फाइव ठीक है? फिफ्थ और सिक्स हमारा ज़ीरो ज़ीरो तो इस तरीके से हम लोग लिखेंगे सेकंड और फोर्थ पे जो हमारा पी वन पी टू का वैल्यू आया है वो लिख देंगे, बाकी सब ज़ीरो ज़ीरो इसी तरीके से एस ऑफ़ बी क्या होगा? ये तो हमारा टू का ही था, दो ही कॉलम थे हमारे पास तो ये जो आया है फोर बाई फाइव और one by five so four by five comma one by five ये हमारा ऑप्टिमल स्ट्रेटजी हो जाएगा प्लेयर ए और प्लेयर बी के लिए। ओके अब फाइनली निकाल लेते हैं value of the game इसको निकालने का हम हम जानते हैं क्या करना है। थ्री इंटू माइनस थ्री करते हैं। Three into minus three plus यहाँ से four into minus two four into minus two ये किए डिवाइडेड बाई इन दोनों को ऐड करना है। Minus four minus three sorry minus three minus two इन दोनों को ऐड करना है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? थ्री थ्री ज़ा minus nine minus eight divided by minus five तो ये आएगा माइनस सेवनटीन बाई ये फिफ्टीन लिख दिया मैंने, ये फाइव होगा minus five so seventeen by five ठीक है? तो value of the game आएगा हमारा seventeen by five okay so हम लोगों ने क्या देखा यहाँ पे? जो पहले जैसे प्रोसेस था सॉल्व करने का हमारा टू क्रॉस एन में, यहाँ एम क्रॉस टू में भी वही करना है। वहाँ पे हम लोग लोअर इन्वेलप निकालते थे, यहाँ पे हम लोगों को अपर इन्वेलप रीजन को फाइंड आउट करना है। वहाँ पे हम लोग लोअर इन्वेलप को निकाल के मैक्सिमम पॉइंट को देखते थे कि ऑरिजिन से जो है क्लोजर कौन सा है। यहाँ पे भी हम लोग ऑरिजिन से क्लोजर देख रहे हैं, लेकिन जो पॉइंट है वो क्या था, यहाँ पे मैक्सिमम था। जैसे कि अगर लोअर इन्वेलप ले तो मैक्सिमम पॉइंट लेते थे, लेकिन अपर इन्वेलप जब हम लोग निकाले हैं तो इसमें से सबसे जो मिनिमम पॉइंट है उसको हम लोगों ने चूज किया है, ठीक है। अब सेम इसके बाद का जो प्रोसेस है सब सेम ही है। जैसे ही हम लोगों को पॉइंट मिल जाएगा उन दोनों लाइन को, वो जो पॉइंट है उससे जो भी दो लाइन पास हुए हैं उसका हम लोग को यहाँ पे देखना है कि वो कौन सा यहाँ पर पे ऑफ मैट्रिक्स में है। तो यहाँ पे हमने देखा ये टू और फोर के लाइन से जा रहा है, तो टू और फोर को ले लिए और टू और फोर से हमारा टू क्रॉस टू मैट्रिक्स बन गया। तो जब हमारा टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स बन जाएगा तो उसको हम लोग सिंपली फॉर्मूला से भी सॉल्व कर सकते हैं और विदाउट फॉर्मूला भी सॉल्व करके हम लोग अपना सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। इसके बाद की वीडियो में हम लोग देखेंगे dominance property. Dominance property हम लोग कहते हैं कि जब हमारे पास एम क्रॉस एन का मैट्रिक्स हुआ, पे ऑफ मैट्रिक्स, तब क्या करेंगे। टू वाला तो ठीक है, एम क्रॉस एन में क्या करेंगे, तो उसके लिए हम लोग dominance property यूज करते हैं। गाइस अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much guys for watching this video. और अगर आप लोग चाहें तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं।